Hello friends, welcome to SEEKHSHA. कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ अच्छे होंगे सभी लोग। And friends, industrial relations and labour law का लेक्चर नंबर 29 है ये, जो हमारी प्लेलिस्ट चल रही है। सारे लेक्चर्स प्लेलिस्ट के अंदर डले हुए हैं, अवेलेबल हैं, देख सकते हैं आप लोग। अगर कोई नया बच्चा है जिसने अभी तक वो लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो पिछले 28 लेक्चर भी ज़रूर देखें, काफ़ी काम आएंगे आपको। और ये industrial relations code का पार्ट 5 हम कर रहे हैं, ठीक है। इससे पहले 4 वीडियोज़ हम देख चुके हैं, ओके। तो वो 4 वीडियोज़ जिसने नहीं देखे हैं वो ज़रूर देखें, और पार्ट 4 जिसने नहीं देखा उसके लिए तो पार्ट 5 बिल्कुल यूज़लेस है, उसको समझ नहीं आएंगी चीज़ें, क्योंकि पार्ट 5 की फाउंडेशन जो है पार्ट 4 में हमने रखी थी, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं industrial relations code. डिस्कस हमने क्या करना है, मैकेनिज्म फॉर डिस्प्यूट रेजोल्यूशन हमने स्टार्ट कर दिया था लास्ट वीडियो में। हमने देख लिया था कि मैकेनिज्म में हमारे पास कंसिलिएशन ऑफिसर के बारे में हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइडेड है, ट्रिब्यूनल के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइडेड है नेशनल और सेंट्रल लेवल पर, और एक नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल की भी हमने बात देखी थी। तो कैसे अपॉइंटमेंट होती है, क्या एलिजिबिलिटी होती है, वो सारी चीज़ें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इस वाले लेक्चर में मेनली हमारा जो कंसंट्रेशन रहेगा वो ये रहेगा कि प्रोसेस क्या है डिस्प्यूट रेजोल्यूशन का, ठीक है, अवार्ड कैसे दिए जाते हैं, और इन सब चीज़ों से रिलेटेड जो है हम इसमें डिटेल डिस्कस करेंगे। तो लेक्चर शुरू करने से पहले MCQ courses हैं आपके बने हुए, आप इंडिविजुअल कोर्सेज ले सकते हैं, गैप का, industrial relations labour law का, Social Security का, या फिर आप कॉम्बो कोर्स भी परचेज कर सकते हो इन तीनों का, ओके। इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप व्हाट्सएप कर सकते हो 9041244689 के ऊपर, या फिर मेल कर सकते हो sikshit@gmail.com पर। अगर कोई भी बच्चा जिसके पास ये वाले कोर्सेज हैं, इनमें से कोई भी कोर्स उन्होंने परचेज़ किया हुआ है, तो लेक्चर्स के PDF free of cost उनके कोर्स के अंदर अपलोड हो जाएंगे। सिर्फ लेबर लॉ का नहीं, बाकी जितने भी हमारे कोर्सेज हैं सारे, जितनी भी यूट्यूब पे वीडियोस चल रही हैं, जितनी भी सीरीज़ चल रही हैं यूट्यूब के ऊपर, उनकी सबकी PDF इन कोर्सेज में मिल जाएंगी। अगर आपने ये कोर्स नहीं परचेज़ किया हुआ तब भी PDF आप डाउनलोड कर सकते हो, नीचे एक लिंक गिवन है, वहाँ पर जा करके आप जो है PDF download कर सकते हो, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले बात करेंगे प्रोसीजर्स एंड पावर की, कि क्या प्रोसीजर फॉलो करना है या क्या पावर्स दिए गए हैं, चाहे वो कंसिलिएशन ऑफिसर हो, चाहे वो ट्रिब्यूनल हो, या फिर नेशनल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल हो। तो सबसे पहले प्रीमाइसिस के अंडर एंटर करने की क्या पावर है। अगर कंसिलिएशन ऑफिसर के पास कोई केस जाता है किसी इंडस्ट्रियल एस्टैब्लिशमेंट से रिलेटेड, तो क्या वो कंसिलिएशन ऑफिसर उस एस्टैब्लिशमेंट के प्रीमाइसिस में एंटर कर सकता है, ठीक है जी। तो सीधा सीधा जो है कोड के अंदर लिखा गया है कि जो भी कंसिलिएशन ऑफिसर है या कोई और ऑफिसर है जिसको ट्रिब्यूनल या नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल ने ऑथोराइज किया है, अगर कोई डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल के पास गया हुआ है या नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल के पास गया हुआ है, तो ये ट्रिब्यूनल भी ऑथोराइज कर सकते हैं किसी ऑफिसर को कि वो इंक्वायरी करने के लिए related to that particular dispute प्रीमाइसेस में एंटर कर सके उस पर्टिकुलर इस्टेब्लिशमेंट से रिलेटेड, ठीक है। लेकिन प्रीमाइसेस में एंटर करने से पहले या प्रीमाइसेस में इंस्पेक्शन करने जाने से पहले एक रीजनेबल नोटिस जो है उस एस्टैब्लिशमेंट को आपको देना पड़ेगा। तो ये नहीं है कि आप सरप्राइज एंट्री वहां पर करोगे, आपको एक रीजनेबल नोटिस देना पड़ेगा कि आप जो है इंस्पेक्शन के लिए आ रहे हैं, ओके। एंड वो रीजनेबल नोटिस जो है वो अलग अलग ट्रिब्यूनल्स बता सकते हैं कि भाई 3 दिन का नोटिस देना पड़ेगा, 4 दिन का नोटिस देना पड़ेगा, लेकिन सरप्राइज इंस्पेक्शंस का इसमें प्रोविजन नहीं रखा गया है, ठीक है जी। उसके बाद प्रोसीजर्स एंड पावर्स में अगर हम बात करें तो पावर ऑफ सिविल कोर्ट जो है वो दी गई है। तो चाहे वो आपका कंसिलिएशन ऑफिसर हो, चाहे वो ट्रिब्यूनल हो, चाहे वो नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल हो, ये तीनों को ही पावर्स जो हैं वो सिविल कोर्ट के, इनके पास सारे पावर्स रहेंगे जो कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर 1908 में लिस्टेड है, ठीक है। तो अगर वो कोई भी मैटर जो है उसके अंदर इंस्पेक्शन कर रहे हैं या उस मैटर को ट्राई कर रहे हैं तो उस केस में सिविल कोर्ट के सारे पावर्स रहेंगे, ठीक है। इसका क्या मतलब है कि वो ओथ लेने को बोल सकते हैं, जो भी लोग इन्वॉल्व हैं उसमें ओथ उनको एग्जामिन कर सकते हैं इन the same matter जैसे सिविल कोर्ट में होता है, ठीक है। वो डॉक्यूमेंट्स और मटेरियल ऑब्जेक्ट्स की प्रोडक्शन यानी कि वो मंगवा सकते हैं, कंपेल कर सकते हैं और उनको आप डिनाई नहीं कर सकते, ठीक है। विटनेस को एग्जामिन कर सकते हैं, ओके। और भी कोई मैटर जो होता है सिविल कोर्ट से रिलेटेड वो सारे पावर जो है इनके पास सिविल कोर्ट के रहेंगे, ये आपने ध्यान में रखना है। देखो डायरेक्ट स्टेटमेंट आ जाती है कि according to the industrial relations code of 2020 the conciliation officer has the powers of a civil court, right और रॉन्ग, आपने कह देना कि राइट है स्टेटमेंट, ओके जी। उसके अलावा अगर ये ट्रिब्यूनल्स हैं या नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल्स जो हैं ये इंक्वायरी कर रहे हैं या इन्वेस्टिगेशन जब कर रहे हैं तो ये सारी इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन जो है it will be deemed as a judicial proceeding. आप इसको जुडिशियल प्रोसीडिंग के वे में इसको डीम किया जाएगा, ठीक है। जैसे आप कोर्ट में मुकदमा चलता है ना तो सेम वे में इसको जो है लिया जाएगा। ऑलराइट, दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं ये काफी आपको याद रखने हैं, ओके जी। उसके बाद एक्सपर्ट्स, तो इंडस्ट्रियल रिलेशन कोड क्या कहता है कि जो सरकार है, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट है चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट है, ठीक है, तो ये सरकारें जो हैं एक या एक से ज्यादा पर्सन को अपॉइंट कर सकती हैं जिनके पास स्पेशल नॉलेज हो इंडस्ट्रियल लॉ से रिलेटेड या इंडस्ट्रियल रिलेशन से रिलेटेड। तो ऐसे लोगों को अपॉइंट किया जा सकता है एज असेसर्स और एक्सपर्ट्स। और इन एक्सपर्ट्स का काम क्या होगा, ये ट्रिब्यूनल और नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल को एडवाइस दिया करेंगे। तो एक्सपर्ट एडवाइस के लिए जो है अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट ये अपॉइंटमेंट्स कर सकती है, ठीक है जी। उसके बाद एक और जो प्रोविजन है इसमें वो क्या है कि जो भी कंसिलिएशन ऑफिसर है या जो ट्रिब्यूनल या नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल के मेंबर्स हैं, ये सब लोगों को क्या डीम किया जाएगा as public servants. They will be treated as public servants, okay. Public servants as are defined under Section 21 of the Indian Penal Code. ये सारे के सारे पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इंडिविजुअली में भी इनमें क्वेश्चन ना पूछा जाए पर statement based question definitely इन सब में से पूछा जा सकता है। ओके जी, उसके बाद नेक्स्ट जो हमें डिस्कस करना है that is the power of a tribunal and national tribunal to give appropriate relief in case of discharge और डिसमिसल ऑफ अ वर्कर। अगर एक वर्कर को डिस्चार्ज कर दिया जाता है या एम्प्लॉयर उसको डिसमिस कर देता है तो क्या ट्रिब्यूनल या नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल के पास कोई पावर है कि वो ऐसे वर्कर को रिलीफ प्रोवाइड कर सकें? ठीक है, तो पावर बिल्कुल है। अगर कोई वर्कर या इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट से रिलेटेड कोई मैटर इस ट्रिब्यूनल या इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल के पास जाता है, ठीक है, चाहे वो वर्कर के डिस्चार्ज से रिलेटेड है या डिसमिसल से रिलेटेड है या टर्मिनेशन से रिलेटेड है, और ट्रिब्यूनल को ऐसा लगता है या नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल को ऐसा लगता है कि ये जो डिस्चार्ज या डिसमिस किया गया है एम्प्लॉयर को, इसको निकाला गया है, ये जस्टिफाइड नहीं है, तो उस केस में ट्रिब्यूनल क्या कर सकता है? ट्रिब्यूनल बोल देगा कि भैया ये डिस्चार्ज या डिसमिसल जो आपने किया है ये गैरकानूनी है, आपको वर्कर को दोबारा से उसको उसकी जॉब पर रखना पड़ेगा। ठीक है, और अगर अभी ऐसा पॉसिबल नहीं है कि उसको दोबारा से रीइंस्टेट किया जा सके तो वो क्या कहेंगे कि आप इसको रिलीफ प्रोवाइड कराओ, ठीक है, आप इसको तब तक जो है प्रॉपर सैलरी दो। ऑलराइट, यहां तक कि जो आपका ट्रिब्यूनल है वो ये भी कह सकता है, फॉर एग्जांपल वर्कर को हटाए हुए 1 मंथ हो गया, ठीक है, और अब ट्रिब्यूनल ने जब सारी बातें सुनी और ट्रिब्यूनल को ये लगा कि नहीं यार ये तो नॉन जस्टिफाइड था, ठीक है, ये जो इसको निकाला गया ये अनजस्टिफाइड था, तो ट्रिब्यूनल एम्प्लॉयर को ये भी जो है ऑर्डर दे सकता है कि जो ये पिछला एक महीना इस एम्प्लॉय की सैलरी आपने नहीं दी, आपने इसको डिस्चार्ज कर दिया था, तो ये एक महीने की सैलरी भी आप इसको देंगे, प्लस आप इसको और भी ज्यादा रिलीफ देंगे because of the loss of work. Okay, उसके अलावा अगर ट्रिब्यूनल को ऐसा लगता है कि जो पनिशमेंट एम्प्लॉय को दी गई है वो बहुत ज्यादा पनिशमेंट थी, जो उसने कुछ गलत काम अगर किया है तो वो लेसर पनिशमेंट उसको मिलनी चाहिए थी, he should not have been discharge, उसको नौकरी से नहीं निकालना चाहिए था। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई पहली बार एक पेन चुराने के लिए पकड़ा गया ऑफिस स्टेशनरी में से और आपने उसको कह दिया कि जा भाई आज से तू नौकरी पे नहीं आएगा, तो ट्रिब्यूनल कहेगा कि यार एक पेन चुराने के लिए ठीक है तुम उसको कुछ फाइन लगा दो, ठीक है ना, लेकिन तुम उसको नौकरी से ही निकाल दो तो वो तो अनजस्टिफाइड है। तो ट्रिब्यूनल ये भी बोल सकता है अपने ऑर्डर के अंदर कि आप इसको लेसर पनिशमेंट दीजिए, क्योंकि जो इसने गलती की है उसके लिए आप इसको डिसमिस या डिस्चार्ज मत कीजिए। ऑलराइट, तो ट्रिब्यूनल के पास ये सारी पावर्स भी रहेंगी। ओके, एंड जैसे कि मैंने आपको बताया इंटरिम रिलीफ भी प्रोवाइड जो है वो कराया जा सकता है।
ओके, और एक और इंपॉर्टेंट प्रोविजन जो आपने ध्यान में रखना है अपने, वो क्या है कि ट्रिब्यूनल और नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल जो भी जब कोई इनके पास केस आता है और वो उस केस की सुनवाई जब चल रही है, तो ये जो ट्रिब्यूनल्स हैं ये सिर्फ उस मटेरियल के ऊपर रिलाय करेंगे जो रिकॉर्ड में है, कोई फ्रेश एविडेंस कंसिडर नहीं किया जाएगा। ठीक है, जो भी ऑलरेडी रिकॉर्डेड मटेरियल है, फॉर एग्जांपल जब इनके पास एप्लीकेशन आई उससे पहले के जो भी रिकॉर्ड्स हैं एप्लीकेशन आने से पहले के, सिर्फ उन्हीं को कंसीडर किया जाएगा while they are hearing the case. Fresh evidences को कंसीडर नहीं किया जाएगा। अगर एप्लीकेशन आने के बाद कुछ होता है, जब एप्लीकेशन फाइल किया गया ट्रिब्यूनल के पास, उसके बाद अगर कोई नई चीज होती है तो उसको कंसीडरेशन में नहीं लेकर के आया जाएगा। सिर्फ एप्लीकेशन जब फाइल हुई थी, जब एक्सेप्ट हुई थी, उससे पहले की चीजों को कंसीडर किया जाएगा, उससे पहले के रिकॉर्ड्स को कंसीडर किया जाएगा। Are you getting my point? Okay, चलिए। Okay, transfer of pending cases. अब मैंने आपको बताया पहले ही industrial relations code का जो हमने पहला वीडियो देखा था उसमें मैंने आपको बताया कि बहुत सारे जो लॉज हैं वो अब इसके अंडर आ जाएंगे। ठीक है जी, तो केसेस तो उन लॉज के अंदर भी पेंडिंग होंगे, ऐसा तो है नहीं, इतना एफिशिएंट तो हिंदुस्तान का एडमिनिस्ट्रेशन है नहीं कि 2020 में ये कोड आया तो कोड आने से पहले जितने भी लेबर कोर्ट्स थे या जहां पर भी जो भी केसेस चल रहे थे वो सबके सब उन्होंने खत्म कर दिए थे, ऐसा तो हो नहीं सकता। ठीक है जी, तो लेबर कोर्ट में जो पहले के ट्रिब्यूनल्स थे जो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947 के अंडर बने हुए थे, वहां पर बहुत सारे मुकदमे चल रहे होंगे, तो उनसे रिलेटेड क्या बोला गया कोर्ट में, इस कोड में ये बोला गया कि जो भी केसेस लेबर कोर्ट्स या ट्रिब्यूनल्स के अंदर चल रहे थे, जो tribunals industrial dispute code act 1947 के अंडर बनाए गए थे, वो सारे के सारे केसेस जो हैं रिस्पेक्टिव ट्रिब्यूनल्स को ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। जो ट्रिब्यूनल्स इस कोड के अंदर अब फॉर्म होंगे, स्टेट लेवल के ट्रिब्यूनल्स या नेशनल लेवल के ट्रिब्यूनल्स जो भी अब फॉर्म होंगे। ठीक है जी, उसके बाद जो national tribunal industrial dispute act 1947 के अंडर बना हुआ था, वो जो भी केसेस देख रहा था वो सारे के सारे केसेस अब हमारे नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल जो इस कोड के थ्रू फॉर्म होगा उसके पास चले जाएंगे। ठीक है, उसके अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज यहां पर बोली गई कि जो भी केसेस ट्रांसफर किए जा रहे हैं लेबर कोर्ट से या ट्रिब्यूनल से नए ट्रिब्यूनल्स को, वो जो केसेस हैं they will be dealt with de novo. De novo का क्या मतलब होता है? From the stage at which they were pending, यानी कि इसका मतलब ये है कि प्रोसीडिंग आपको शुरू से स्टार्ट करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, प्रोसीडिंग्स आपको शुरू से स्टार्ट करने की जरूरत नहीं है। जहां पर प्रोसीडिंग पिछले वाले एक्ट्स और पिछले वाले कोड्स के हिसाब से रुकी, वहीं से प्रोसीडिंग जो है वो आप कंटिन्यू कर सकते हो। यानी कि केस ट्रांसफर होने से पहले जिस स्टेज तक केस पहुंच चुका था वहीं से आप उसको कंटिन्यू करेंगे, बिल्कुल शुरुआत से आप उसको शुरू करने की आपको बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। ओके, चलिए, ऑलराइट, अब बात करते, देखो केसेस तो ट्रांसफर कर दिए, अब उन लेबर कोर्ट्स में या जो ट्रिब्यूनल्स बने हुए थे इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947 के अंडर, उनके अंडर लोग भी एम्प्लॉयड थे, जजेस वगैरह एम्प्लॉयड थे, तो उन लोगों का क्या हुआ जो ये प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स थे पिछले एक्ट्स के अंडर, जो अब एक्ट रिपील हो गए हैं। तो industrial relations code क्या कहता है कि जो भी लेबर कोर्ट या ट्रिब्यूनल या नेशनल ट्रिब्यूनल के प्रिसाइडिंग ऑफिसर थे जो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947 के अंडर काम कर रहे थे, ठीक है, अगर वो लोग एलिजिबल हैं, अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हमने पार्ट 4 में देख लिया था, अगर वो उस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हैं then they can be appointed as the judicial member of the tribunal और नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल जो इस 2020 वाले कोड के अंडर फॉर्म होंगे। ठीक है, यानी कि वो पहले उस एक्ट के अंडर प्रिसाइडिंग ऑफिसर थे, वो अब इस नए वाले 2020 के कोड के अंदर जो है जुडिशियल मेंबर बन जाएंगे। दो मेंबर्स होते हैं ना, एक जुडिशियल मेंबर एक एडमिनिस्ट्रेटिव मेंबर। पार्ट 4 में देख लिया, तभी मैंने स्टार्टिंग में बोल दिया था कि अगर पार्ट 4 जिस बच्चे ने नहीं देखा उसके लिए पार्ट 5 बिल्कुल यूजलेस है, उसको समझ नहीं आएगा। तो जुडिशियल मेंबर की जगह उसको लगा देंगे, लेकिन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल होना चाहिए, ठीक है ना। चलो उसके बाद कंसिलिएशन एंड एडजुडिकेशन की बात करते हैं। तो क्या प्रोसेस फॉलो किया जाएगा कंसिलिएशन एंड एडजुडिकेशन के लिए? प्रॉपर प्रोसेस हम नहीं करेंगे, सिर्फ उतना हम देखेंगे जितना अपने लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो कंसिलिएशन ऑफिसर से को क्या प्रोसेस फॉलो करना है अगर उसके पास कोई केस आता है या कोई डिस्प्यूट आता है, ठीक है। तो क्या कहा गया, सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है आपसे डायरेक्ट क्वेश्चंस इसके ऊपर पूछे जा सकते हैं कि कंसिलिएशन ऑफिसर किसी भी डिस्प्यूट को सिर्फ तब ले सकता है अगर वो डिस्प्यूट 2 साल तक का है, मतलब कि 2 साल से ज्यादा पुराना वो डिस्प्यूट नहीं होना चाहिए। अगर 2 साल से पुराना वो डिस्प्यूट है तो वो कंसिलिएशन ऑफिसर उस डिस्प्यूट को नहीं अपने पास ले सकता, वो उसके ऊपर सुनवाई नहीं कर सकता, वो उसको रेफर नहीं कर सकता। Okay, so conciliation officer shall not hold any such proceeding relating to the industrial dispute after 2 years from the date on which such industrial dispute arose. तो 2 साल से पुराना अगर कोई डिस्प्यूट है तो कंसिलिएशन ऑफिसर उसके ऊपर सुनवाई नहीं कर सकता। अगर कंसिलिएशन ऑफिसर के पास कोई भी डिस्प्यूट आया और उस डिस्प्यूट की सेटलमेंट हो गई, ठीक है, जो भी डिस्प्यूटिंग पार्टीज थी उनके बीच में सेटलमेंट हो गई, कंसिलिएशन प्रोसीडिंग्स कंप्लीट हो गई, तो कंसिलिएशन ऑफिसर को क्या प्रोसेस फॉलो करना है, उसको एक रिपोर्ट बनानी है कि क्या प्रॉब्लम्स थी, क्या डिसीजन लिया गया और क्या सेटलमेंट हुआ। वो प्रॉपर एक रिपोर्ट बनाएगा और वो रिपोर्ट अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट, अगर स्टेट लेवल का ट्रिब्यूनल है, स्टेट ने कंसिलिएशन ऑफिसर अपॉइंट किया था तो स्टेट गवर्नमेंट को, सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपॉइंट किया था तो सेंट्रल गवर्नमेंट को, ठीक है। तो रिपोर्ट बना करके सरकार को भेजेगा, या सरकार ने अगर किसी और डिपार्टमेंट को ऑथोराइज किया है तो उसको ऑथोराइज डिपार्टमेंट या उस ऑथोराइज्ड ऑफिसर को रिपोर्ट बना करके भेजेगा। साथ ही साथ एक मेमोरेंडम ऑफ सेटलमेंट जिसके ऊपर दोनों जो डिस्प्यूटिंग पार्टीज हैं, फॉर एग्जांपल एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर, दो डिस्प्यूटिंग पार्टीज हैं, ठीक है, तो जब वो सेटलमेंट पे आ जाएंगे कि हाँ भाई ठीक है ये सेटलमेंट हमने किया है, ये हमने आपस में संधि की है, तो वो एक मेमोरेंडम ऑफ सेटलमेंट साइन करेंगे दोनों पार्टीज, एम्प्लॉयर भी और एम्प्लॉय भी, और वो मेमोरेंडम ऑफ सेटलमेंट भी जो है सरकार को, कंसिलिएशन ऑफिसर को भेजना होगा, ठीक है। अब ये तो बात हो गई अगर सेटलमेंट हो गई। अब ऐसा भी तो हो सकता है कि सेटलमेंट हुई ना हो, दोनों जो डिस्प्यूटिंग पार्टीज थी एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर, वो दोनों किसी डिसीजन पे आए ही ना हो, उन्होंने कोई बात मानी ही ना हो, तो इस केस में भी कंसिलिएशन ऑफिसर को एक रिपोर्ट बनानी है, ठीक है। उस रिपोर्ट में बताना है कि भाई ये जो थी प्रॉब्लम्स थी, ये डिस्प्यूट थी, ठीक है, और इन रीजंस की वजह से इन पॉइंट्स के ऊपर कोई सेटलमेंट नहीं हो पाया, ठीक है। अब डिस्प्यूट जब अराइज होता है तो हो सकता है कि एक से ज्यादा रीजंस की वजह से डिस्प्यूट हो, तो ये भी हो सकता है कि फॉर एग्जाम्पल 10 रीजंस थे डिस्प्यूट के, 5 रीजंस के ऊपर तो सेटलमेंट हो गई, 5 रीजंस के ऊपर सेटलमेंट नहीं हुई, तो उस केस में भी कंसिलिएशन ऑफिसर क्या करेगा, रिपोर्ट बनाएगा, उसमें कहेगा कि देखो ये 5 जो थे इनके ऊपर सेटलमेंट पे वो आने को तैयार है, 5 जो रह गए इसके ऊपर कोई सेटलमेंट नहीं हो पा रही, तो वो प्रॉपर रिपोर्ट बना करके सरकार को भेजेगा, ठीक है, और जो कंसर्न्ड पार्टीज हैं उनको भी भेजेगा कि हाँ भाई ये सारा प्रॉब्लम्स था और ये तुम्हारे सॉल्व हो सकते हैं, ये तुम्हारे, तुम किसी भी डिसीजन पर नहीं आ रहे हो, तो दोनों के पास ये रिपोर्ट जाएगी, ठीक है जी। और ये जो रिपोर्ट है ये विद इन 45 डेज भेजनी होगी। जब कंसिलिएशन ऑफिसर ने अपनी जो कंसिलिएशन एक्टिविटीज है उनको खत्म कर दिया है तो 45 दिन के अंदर अंदर ये रिपोर्ट जो है वो भेजनी होगी। अब जो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट है, यानी कि जो स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट है, वो कंसिलिएशन ऑफिसर को इससे कम पीरियड में भी भेजने को कह सकते हैं। फॉर एग्जांपल स्टेट गवर्नमेंट कह दे कि नहीं भाई 30 डेज के अंदर अंदर तो रिपोर्ट भेज, तो वो भी उसको भेजनी पड़ेगी। और अगर स्टेट गवर्नमेंट कोई पीरियड नहीं बता रही है तो विद इन 45 डेज तो उसे भेजनी ही होगी, जो कोड के अंदर लिखा है, ठीक है जी। अगर फॉर एग्जाम्पल जो डिस्प्यूटिंग पार्टीज हैं, एक एम्प्लॉय है डिस्प्यूटिंग पार्टी में और एक एम्प्लॉयर है, अब उनके बीच में डिस्प्यूट चल रहा था जिसकी वजह से कंसिलिएशन ऑफिसर को अपॉइंट किया गया। अब डिस्प्यूट रिजॉल्व नहीं हुआ, अब एम्प्लॉय कह रहे हैं कि हम जाएंगे स्ट्राइक पे क्योंकि डिस्प्यूट रिजॉल्व नहीं हुआ, या एम्प्लॉयर कह रहा है कि हम फैक्ट्री को ताला लगा देंगे क्योंकि डिस्प्यूट रिजॉल्व नहीं हुआ। तो इस केस में जहां पर एम्प्लॉय या एम्प्लॉयर्स स्ट्राइक या लॉकआउट की बात कर रहे हैं because जो है सेटलमेंट नहीं हो पाया, तो उस केस में जो कंसिलिएशन ऑफिसर है उसको 14 दिन के अंदर अंदर रिपोर्ट भेजनी होगी।
जहां पर इंप्लॉइज या एम्प्लॉयर स्ट्राइक या लॉकआउट के ऊपर चले गए। स्ट्राइक क्या होता है, लॉकआउट क्या होता है, ये भी हम ऑलरेडी देख चुके हैं। तो पिछली वीडियोस इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पिछली वीडियोस नहीं देखी जिसने उसकी फाउंडेशन में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाएगी, है ना। तो 14 दिन के अंदर अंदर भेजनी होगी अगर स्ट्राइक या लॉकआउट का प्रॉब्लम है। नॉर्मल सिचुएशन में 45 डेज रखा है, ठीक है जी। अब कोई कंसर्न्ड पार्टी है, ठीक है, कंसिलिएशन ऑफिसर ने अपनी रिपोर्ट बना करके भेज दी कि भाई इन इन इश्यूज के ऊपर रेजोल्यूशन नहीं हो पाया, सेटलमेंट नहीं हो पाया, ठीक है। तो कोई भी कंसर्न पार्टी अगर वो चाहे तो वो फिर एप्लीकेशन देगी ट्रिब्यूनल को कि भैया हम कंसिलिएशन ऑफिसर के पास गए थे, उससे तो हमारी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन निकला नहीं, तो आप ही हमारी सॉल्यूशंस का प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन निकाल दो। और ये जो एप्लीकेशन है ये विद इन 90 डेज ट्रिब्यूनल के पास जानी चाहिए, ठीक है। जब कंसिलिएशन ऑफिसर अपनी रिपोर्ट बना करके भेज देगा, मैंने कहा ना कि अगर सेटलमेंट नहीं हुई है तो कंसिलिएशन ऑफिसर एक रिपोर्ट सरकार को भेजेगा और एक रिपोर्ट जो पार्टीज इन्वॉल्व हैं उनको भेजेगा, ठीक है। अब पार्टी ना खुश है कि यार सेटलमेंट नहीं कर पाया कंसिलिएशन ऑफिसर, तो रिपोर्ट मिलने के 90 दिन बाद वो ट्रिब्यूनल में अपनी एप्लीकेशन लेकर के जा सकते हैं। तो विद इन 90 डेज, ये जो डेज वाला चीज है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, 45 डेज, 14 डेज, 90 डेज, क्योंकि इनके ऊपर क्वेश्चन जो है वो प्रोबेबल बन सकता है। ओके चलो, okay now form of award, its communication and commencement. तो अगर कोई अवार्ड जो है ट्रिब्यूनल या नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल ने अनाउंस किया, अवार्ड बेसिकली क्या होता है, अगर हम इसको लेमैन लैंग्वेज में समझें, हम देखते हैं ना जब मूवीज में भी हम देखते हैं कोर्ट अपना क्या देती है, डिसीजन, फैसला देती है, ठीक है। तो अवार्ड एक तरह से क्या होता है, इस ट्रिब्यूनल का फैसला, ठीक है। तो अब ट्रिब्यूनल या नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल ने अपना फैसला सुना दिया, जो भी डिस्प्यूट था उस पर अपना फैसला सुना दिया। तो ये जो डिसीजन है इस ट्रिब्यूनल का या नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल का, ये सरकार को भी रिपोर्ट देनी पड़ेगी इनको कि ये हमारा फैसला है, ये सारी चीजें हमने दी हैं। और जो कंसर्न्ड पार्टीज हैं, जो दो डिस्प्यूटिंग पार्टीज हैं, वो उनको भी ये रिपोर्ट बना करके देंगे, ठीक है जी। अब जब एक अवार्ड अनाउंस हो गया, एक कोर्ट का डिसीजन अनाउंस हो गया, अब वो डिसीजन एप्लीकेबल कब से होगा, वो एनफोर्सेबल कब से होगा, ठीक है जी, एनफोर्सेबल कब से होगा। तो फॉर एग्जाम्पल अब इन्होंने रिपोर्ट बना करके सरकार को भेज दी, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आज 1 मई है, 1 मई को इन्होंने रिपोर्ट बना करके सरकार को भेज दी, तो ये एनफोर्सेबल कब होगा, एक्सपायरी ऑफ 30 डेज, यानी कि 30 मई के बाद ये आपका 31 मई या आपको 1 जून से ये जो है एनफोर्सेबल हो जाएगा। जो भी उस ट्रिब्यूनल का डिसीजन होगा वो 30 दिन बाद एनफोर्सेबल हो जाएगा after they make their communication, ठीक है। अब उन्होंने डिसीजन ले लिया, ठीक है, जो भी सरकार, जो भी ट्रिब्यूनल है या नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल है, उन्होंने डिसीजन ले लिया और उन्होंने अपना डिसीजन जो है सरकार को कम्युनिकेट भी कर दिया। लेकिन अब सरकार को ऐसा लगता है कि अगर ये जो डिसीजन है ट्रिब्यूनल का या नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल का, इससे जो सोशल स्ट्रक्चर है कंट्री का या इकोनॉमी है जो कंट्री की, उसके ऊपर बड़ा अफेक्ट हो जाएगा। ठीक है, कोई ऐसा फैसला ट्रिब्यूनल ने दे दिया जिसकी वजह से इकोनॉमी पे बहुत बड़ा इफेक्ट हो जाएगा या वो सोशल जस्टिस के अगेंस्ट होगा। ठीक है, तो उस केस में जो सरकार है वो एक नोटिफिकेशन निकाल सकती है कि ये जो डिसीजन है, ये जो अवार्ड है, it will not become enforceable after the 30 day period. अभी हमने देखा ना कि भाई 30 दिन के बाद एनफोर्सेबल हो जाएगा, लेकिन सरकार चाहे तो इसकी एनफोर्सेबिलिटी को रोक सकती है। कौन सी सरकार? स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट। ठीक है, अगर स्टेट मैटर है तो स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल मैटर है तो सेंट्रल गवर्नमेंट। तो सरकार इसको रोक भी सकती है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। ठीक है जी, चलिए ओके, नेक्स्ट चीज, एक तो हो गया कि सरकार 30 दिन से पहले ही उसकी एनफोर्सेबिलिटी रोक दे। दूसरी चीज, 30 डेज बाद वो फॉर एग्जांपल एनफोर्स हो गया, जो डिसीजन दिया था ट्रिब्यूनल ने वो एनफोर्स हो गया, लेकिन अब सरकार को यह लगता है कि इस अवार्ड में कोई प्रॉब्लम्स हैं या इस अवार्ड को मॉडिफाई करना पड़ेगा क्योंकि सिचुएशन चेंज हो सकती है because of the changing environment. Government को फील हो सकता है कि यार ये डिसीजन पहले लिया गया था लेकिन अब क्योंकि टाइम चेंज हो गया, सिचुएशन चेंज हो गया, कुछ भी हो सकता है कि एकदम से अगर कंट्री वॉर वाली सिचुएशन में आ गई या पेंडेमिक जैसी सिचुएशन में आ गई तो सरकार को ऐसा लग सकता है कि यार ये चीज अभी हम एनफोर्स नहीं कर सकते। तो उस केस में जो सरकार है वो कम्युनिकेशन के 90 डेज के अंदर अंदर भी उसको रिजेक्ट या मॉडिफाई कर सकती है। ठीक है, और अगर सरकार इसको रिजेक्ट या मॉडिफाई कर रही है तो उस केस में उनको इस अवार्ड की एक कॉपी और वो क्यों उसको रिजेक्ट कर रहे हैं या मॉडिफाई कर रहे हैं उसकी एक कॉपी स्टेट लेजिस्लेचर या पार्लियामेंट में पेश करनी पड़ेगी। अगर स्टेट गवर्नमेंट का केस है तो स्टेट गवर्नमेंट अपने लेजिस्लेचर में, अपनी विधानसभा में पेश करेगी, और अगर सेंट्रल गवर्नमेंट का केस है तो सेंट्रल गवर्नमेंट पार्लियामेंट में पेश करेगी। ठीक है, तो एक चीज तो ये होगी कि 30 दिन से पहले ही सरकार ने कह दिया कि हम एनफोर्सेबल इसको नहीं करेंगे क्योंकि इससे इकोनॉमी के ऊपर इंपैक्ट आ सकता है या ये सोशल जस्टिस के अगेंस्ट है। दूसरा, 30 दिन के एक्सपायरी के बाद वो एनफोर्स तो हो गया, लेकिन 90 दिन के अंदर अंदर सरकार ने ये कह दिया कि नहीं भैया अब इसमें चेंज लाना पड़ेगा या इसको कंप्लीटली रिजेक्ट करना पड़ेगा, तो वो चीज भी की जा सकती है। ओके, नेक्स्ट थिंग चीज, payment of full wages to workers pending proceedings in high court. अब फॉर एग्जांपल किसी ट्रिब्यूनल या नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल के पास मुकदमा गया और उस ट्रिब्यूनल या नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल ने कहा कि ये जो वर्कर को आपने डिसमिस किया या इसको आपने निकाला तो आप इसको रीइंस्टेट करो। ठीक है, लेकिन एम्प्लॉयर कहता है कि नहीं, मैं नहीं करूंगा। एम्प्लॉयर कहता है कि मैं इस ट्रिब्यूनल या नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल ने जो डिसीजन दिया है इसके लिए सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा या हाई कोर्ट जाऊंगा इसके ऑर्डर के अगेंस्ट, ठीक है। वो हाई कोर्ट जाता है, सुप्रीम कोर्ट जाता है, लेकिन अब हाई कोर्ट में अगर वो जाएगा मुकदमा तो वो फिर से सुनवाई होगी, उसमें टाइम लगेगा, और एम्प्लॉयर कहता है मैं इसको नहीं रखूंगा तब तक। तो उस केस में क्या हो सकता है, उस केस में कोर्ट ये बोलेगी एम्प्लॉयर को कि भाई जब तक मुकदमा चल रहा है तब तक आप इस वर्कर को जो इसकी सैलरी आप दे रहे थे जब आपकी ऑर्गेनाइजेशन में ये काम कर रहा था, तो आप इसको उतनी सैलरी देंगे, साथ ही साथ आप इसको मेंटेनेंस अलाउंस भी देंगे जब तक मुकदमा चल रहा है। लेकिन इस केस में भी एक एक्सेप्शन है, एक कैच है। अब हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के पास एम्प्लॉयर गया, उसने कहा देखो सर ऐसा है, हमने इसको निकाल दिया, हमने इसको डिस्चार्ज कर दिया, ठीक है, और हमसे डिस्चार्ज होने के बाद ये किसी और ऑर्गेनाइजेशन के अंदर चला गया और वहां पर he has started to work, वहां पर ये नौकरी करने लग गया आप, और इसको वहां से रेगुलर वेजेस मिल रही हैं। तो उस केस में हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट ये कहेगा कि देखो भाई इसको रेगुलर वेजेस मिल रहे हैं, तो इस केस में एम्प्लॉयर को, जो डिस्प्यूट वाला एम्प्लॉयर है, जिस एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में डिस्प्यूट चल रहा है, तो उस केस में उस एम्प्लॉयर को उसको वेजेस पे करने की या मेंटेनेंस अलाउंस पे करने की कोई जरूरत नहीं है अगर वो किसी और ऑर्गेनाइजेशन में उसने पेड जॉब करना स्टार्ट कर दिया है। अगर वो काम नहीं कर रहा कहीं, अगर वो वेट कर रहा है कोर्ट के डिसीजन का, तो उस केस में उसको वेजेस भी देने पड़ेंगे, मेंटेनेंस अलाउंस भी देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीजें भी आपने ध्यान में रखनी है। ओके, नेक्स्ट, अगर कोई भी सेटलमेंट या अवार्ड ट्रिब्यूनल अनाउंस करता है या नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल अनाउंस करता है, तो वो किस किस के ऊपर एनफोर्सेबल होता है? 30 डेज के अंदर अंदर एनफोर्सेबल हो जाएगा ना, अगर सरकार ने नहीं रोका तो एनफोर्सेबल हो जाएगा। तो किस किस के ऊपर लागू होएगा? जो भी पार्टीज थी उस इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट में, एक एम्प्लॉय एक एम्प्लॉयर फॉर एग्जांपल, दोनों के ऊपर लगेगा, ठीक है। जिन भी पार्टीज को समन किया गया था प्रोसीडिंग्स के दौरान, उनके ऊपर भी लगेगा, ठीक है जी। Dispute, parties to the dispute यहां पर आएगा, okay. Unless the arbitrator, tribunal or national industrial tribunal as the case may be records the opinion that they were so summoned without proper cause, ठीक है। तो सबको लगेगा जो समन जिनको किया गया है, until and unless जो ट्रिब्यूनल है वो स्पेशली लिख दे कि इनको सिर्फ हमने बात करने के लिए बुलाया था, कोई प्रॉपर कॉज नहीं था, तो इनके ऊपर नहीं भी लगाओगे तो चलेगा। Where a party refer to in clause A और clause B is an employer, employer और उसके जितने भी वारिस हैं सबके ऊपर लगेगा। Successors और assignees in respect of the establishment to which the dispute relates, ठीक है, जितने भी इस्टेब्लिशमेंट है जो डिस्प्यूट में रिलेटेड थी, उस इस्टेब्लिशमेंट के जितने भी सक्सेसर्स होंगे सबके ऊपर लगेगा। Where a party referred to in clause A or clause B is composed of workers, all persons who were employed in the establishment, जितने भी लोग उस एस्टैब्लिशमेंट के अंदर काम कर रहे थे या उस एस्टैब्लिशमेंट के किसी हिस्से में काम कर रहे थे, सबके ऊपर एप्लीकेबल होगा वो decision. The case may be to which the dispute relates on the date of dispute and all persons who subsequently become employed in that establishment or part. जो आगे चलकर भी उस एस्टैब्लिशमेंट में एज ए एम्प्लॉय ज्वाइन करेंगे उनके ऊपर भी वो सेटलमेंट लागू होगी। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। चलिए अब period of operation of settlement and award. अगर कोई सेटलमेंट या अवार्ड ट्रिब्यूनल ने या कंसिलिएशन ऑफिसर ने अनाउंस कर दिया तो वो कितने समय के लिए लागू रहेगा? ठीक है, तो सबसे पहले तो वो ऑपरेशन में कब आएगा? अगर कंसिलिएशन ऑफिसर अनाउंस कर रहा है तो वो ऑपरेशन में कब आएगा? यहां पर हम सेटलमेंट की बात कर रहे हैं अभी। अवार्ड और सेटलमेंट में फर्क होता है। कंसिलिएशन ऑफिसर जो होता है वो सेटलमेंट पे आता है, वो सेटलमेंट पे आता है। वो क्या होता है कि म्यूचुअली एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय दो डिस्प्यूटिंग पार्टीज को बिठाएगा और दोनों से बातचीत करेगा और कॉमन ग्राउंड्स ढूंढ करके सेटलमेंट पर आने की कोशिश करेगा। ठीक है, एक तरह से जैसे आप देखते हो ना, एक रेफरी टाइप होता है कंसिलिएशन ऑफिसर। और अवार्ड कौन अनाउंस करता है? अवार्ड अनाउंस करते हैं ट्रिब्यूनल्स, नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल्स या कोर्ट। अवार्ड होता है फैसला, डिसीजन, वो मानना पड़ता है इनको। उसमें ये नहीं है कि कोर्ट बैठ करके या ट्रिब्यूनल बैठ करके दोनों से बात कर रहा है कि हाँ भाई बताओ तुम्हें क्या चाहिए। कोर्ट तो जो है उनसे रिकॉर्ड्स मांगेगा, उनसे प्रूफ मांगेगा और अपना डिसीजन देगा। ठीक है जी। तो सेटलमेंट के केस में क्या होगा, अब कंसिलिएशन ऑफिसर ने अगर सेटलमेंट कर दी तो उस केस में क्या होगा, वो कब से ऑपरेशन में आएगा? या तो वो उस डेट से ऑपरेशन में आएगा जिस डेट से दोनों पार्टीज ने एग्री किया है। ठीक है, फॉर एग्जांपल सैलरी से रिलेटेड कोई डिस्प्यूट है, उसके ऊपर सेटलमेंट हो गई अब, और उस सेटलमेंट का जो डॉक्यूमेंट है या मेमोरेंडम है उसमें लिख दिया कि 1 जून से ये सेटलमेंट एप्लीकेबल होगी। ठीक है, या तो उस डेट से होगा। अगर उस मेमोरेंडम में कोई डेट सेट नहीं की गई है, ठीक है, उस मेमोरेंडम में कोई डेट नहीं सेट की गई है, तो जिस दिन उस मेमोरेंडम को दोनों डिस्प्यूट पार्टीज साइन कर रही हैं उस डेट से आ जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर 1 मई को मेमोरेंडम साइन किया दोनों पार्टीज ने, तो 1 मई से ये जो सेटलमेंट है वो ऑपरेशन में आ जाएगा। ठीक है, और ये जो सेटलमेंट है ये कब तक बाइंडिंग रहेगी, कब तक ऑपरेशन रहेगी? तो ये बाइंडिंग रहेगी उस समय तक जिस समय तक पार्टीज ने मेमोरेंडम में एग्री किया है। फॉर एग्जांपल 1 जून को जो मेमोरेंडम इन्होंने साइन की, जो 1 मई को मेमोरेंडम साइन किया, उसमें इन्होंने लिख दिया कि ये जो हम सेटलमेंट साइन कर रहे हैं ये 31 दिसंबर 2021 तक ऑपरेशन में रहेगी या 31 दिसंबर 2021 तक एप्लीकेबल रहेगी। ओके, ऑलराइट। अगर वो ऐसी कोई डेट नहीं प्रोवाइड करते तो ये 6 महीने के लिए ऑपरेशन में रहेगी। अगर वो डेट नहीं प्रोवाइड करते तो 6 महीने के लिए ऑपरेशन में रहेगी। ओके जी, चलिए अब बात करते हैं अवार्ड की, जो ट्रिब्यूनल या नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल अनाउंस कर रहा है। ये जो अवार्ड है ये कितने टाइम तक ऑपरेशन में रहेगा? हमने ये तो देख लिया कि एनफोर्स कब होएगा, 30 डेज वाला पीरियड उसमें हमने देख लिया, ठीक है ना। अब ये ऑपरेशन में कितना समय रहेगा, ये एक साल के लिए ऑपरेशन में रहेगा, या फिर अगर कोई डेट स्पेसिफिकली अवार्ड में प्रोवाइडेड है, ऑलराइट। लेकिन इसमें एक और प्रोविजन है कि जो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट है, यानी कि जो सरकार है, वो इस पीरियड को रिड्यूस भी कर सकती है, एक साल से कम भी कर सकती है, ऑलराइट। अब फॉर एग्जाम्पल एक साल पूरा हो गया, लेकिन दोनों डिस्प्यूटिंग पार्टीज में से अभी तक किसी ने नहीं कहा कि अब ये जो सेटलमेंट आया था या जो अवार्ड आया था इसको खत्म करो। तो अगर वो उन दोनों पार्टीज में से कोई कुछ नहीं कह रहा है तो वो अपने आप कंटिन्यू होता रहेगा। लेकिन अगर दोनों डिस्प्यूटिंग पार्टीज में से कोई भी एक पार्टी ये बोल देती है कि अब ये अवार्ड का एक पीरियड हो चुका है तो अब इसके ऑपरेशन को रोक दिया जाए, तो उस केस में उसका ऑपरेशन रुक जाएगा आफ्टर 60 डेज, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर है, एग्जाम्पल लेके समझो, ठीक है। अब एक ट्रिब्यूनल ने बोला था कि एम्प्लॉयर जो है एक पेंडेमिक अलाउंस देंगे एम्प्लॉयज को, पेंडेमिक अलाउंस कि भाई पेंडेमिक चल रहा है, महामारी चल रही है, तो एक पेंडेमिक अलाउंस एम्प्लॉयज को देना पड़ेगा। 1 मई से वो ऑपरेशन में आ गया, ठीक है। अब 1 मई से ऑपरेशन में आ गया, एक साल के लिए लागू हो गया, यानी कि 30 अप्रैल तक चलेगा। अब 30 अप्रैल हो गया, उसके बाद 30 अप्रैल 2022 तक चलेगा। अब 30 अप्रैल 2022 को एम्प्लॉय कहते हैं लो भैया एक साल पूरा हो गया। उसके बाद वो क्या करेंगे, एप्लीकेशन फाइल करेंगे या वो जो दूसरी पार्टी है उसको इन्फॉर्म कर देंगे, उसको नोटिस दे देंगे कि भाई एक साल पूरा हो गया जो कोर्ट ने डिसीजन अनाउंस किया था, अब यहां से पीरियड जो है इसका खत्म हो जाता है, तो हम अब आपको ये पेंडेमिक अलाउंस नहीं देंगे, ठीक है। तो इसके 60 डेज के बाद यानी कि 2 महीने के बाद वो ऑर्डर जो है या वो अवार्ड जो है वो लैप्स हो जाएगा, ठीक है। चलो, alright, now the last thing, recovery of money due from employer. अब किसी एम्प्लॉयर और किसी एम्प्लॉय का डिस्प्यूट था, पहले ये एग्जाम्पल देख लो, ठीक है। और एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का डिस्प्यूट था, ट्रिब्यूनल के पास गया और ट्रिब्यूनल ने सारे सब कुछ सुनने के बाद एम्प्लॉयर को बोला कि आपने 1 लाख रुपीस का कंपनसेशन जो है वो इस एम्प्लॉय को देना है, आपने 1 लाख रुपीस का कंपनसेशन इस एम्प्लॉय को देना है। तो उस केस में क्या होगा, अब वर्कर को अभी तक पैसा मिला नहीं है, एम्प्लॉयर उसको पैसा दे नहीं रहा है, ठीक है। जो सेटलमेंट हुई थी उसके अंदर वर्कर उसको पैसा नहीं दे रहा है, जो कंसिलिएशन ऑफिसर ने भी अगर सेटलमेंट जो कराई थी, ठीक है। तो वर्कर जो है डिमांड कर सकता है एम्प्लॉयर से ठीक है। अगर वो एम्प्लॉयर डिमांड को फिर भी नहीं सुन रहा है तो वो एक एप्लीकेशन फाइल करेगा। ये एप्लीकेशन वर्कर फाइल कर सकता है या वर्कर अपने तरफ से किसी पर्सन को ऑथराइज कर सकता है, या अगर उस वर्कर की डेथ हो गई है तो उसके जो हेयर्स हैं वो एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं सरकार के पास कि भैया ये पैसा नहीं दे रहा, हमारा पैसा रिकवर कराओ। अब अगर सरकार जो है उसको लगता है कि हाँ यार ये 1 लाख रुपए की सेटलमेंट हुई थी इनके बीच में और ये पैसा नहीं दे रहा, सरकार सेटिस्फाइड है, तो वो क्या करेगी, एक सर्टिफिकेट इशू करेगी उस इलाके के कलेक्टर को, जो आईएएस अफसर होता है, उसको एक सर्टिफिकेट देगी कि भाई ये पैसे नहीं इसके निकल रहे, आप ये पैसे इसके रिकवर करवाइए, ठीक है। और कलेक्टर जो है ये पैसे सेम मैनर में रिकवर कराएगा जैसे वो लैंड रेवेन्यू के एरियर्स को रिकवर करता है। इसकी डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है जी। लेकिन यहां पर एक क्लॉज है, अगर ऐसी कोई भी एप्लीकेशन आपको देनी है जहां पर एम्प्लॉयर आपके पैसे नहीं दे रहा है, जो सेटलमेंट हुआ था उसमें पैसे नहीं दे रहा है, हमारे एग्जाम्पल में 1 लाख रुपए अगर आपको नहीं मिल रहे हैं, तो ये आपको 1 साल के अंदर अंदर करनी है, from the date on which the money became due to the worker. जिस दिन ये, जिस तारीख का ये रखा गया था कि हाँ भैया इस तारीख को एम्प्लॉयर जो है 1 लाख रुपए देगा एम्प्लॉय को, उस तारीख के 1 साल के अंदर अंदर अगर आपको पैसे नहीं मिले हैं तो ही आप एप्लीकेशन जो है फाइल कर सकते हो, नहीं तो नहीं फाइल कर सकते। लेकिन इसमें भी वर्कर को एक जो है और प्रोविजन ऐड किया गया है। वो क्या प्रोविजन है कि स्टेट गवर्नमेंट, अगर स्टेट गवर्नमेंट को लगता है कि कोई रीजंस थे या वर्कर के पास सफिशिएंट कॉज है कि वो उस 1 साल में एप्लीकेशन नहीं दे पाया, कोई जेन्युइन कॉज है, तो उस केस में 1 साल की एक्सपायरी के बाद भी स्टेट गवर्नमेंट उस एप्लीकेशन को एक्सेप्ट कर लेगी या सेंट्रल गवर्नमेंट उस एप्लीकेशन को एक्सेप्ट कर लेगी। तो वो गवर्नमेंट के ऊपर छोड़ा गया है कि वो अकॉर्डिंग टू the situation जिसमें वो वर्कर था वो ये कर सकते हैं। ऑलराइट, तो यहां से recovery of money due from employer भी हो जाएगा। देखो ये डेज वाला चीज बड़ा इसमें खेल है, ये आपको समझना है हर चीज में, ठीक है ना। चलिए ऑलराइट, तो इस रिकवरी के साथ हमारा मैकेनिज्म फॉर डिस्प्यूट रेजोल्यूशन जो टॉपिक है आपके industrial relations code में खत्म हो गया है। ये आज वाला लेक्चर थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स था, थोड़ा सा क्योंकि लॉ आ गया ना इसमें, प्रॉपर लॉ वाली चीजें आ गई कि क्या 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 चलेगा, प्रोसीजर आ गया। तो जहां पर प्रोसीजर आता है लॉ में वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स एरिया हो जाता है, ठीक है। फिर भी किसी को कोई भी डाउट हो तो घबराने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी। आप कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हो, आप मेल कर सकते हो sikshit@gmail.com पर, मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में भी आपको ईमेल आईडी दिखाया था, ठीक है। या फिर आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो 9041244689 पर। प्लीज़ व्हाट्सएप किया कीजिए पहले, डायरेक्ट कॉल मत किया कीजिए, ये मैंने पहले भी बोला है, ठीक है। उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, वो कॉल उठना मुश्किल हो जाएगा, नहीं उठेगा, और 99% चांसेस हैं कि वो कॉल नहीं उठेगा। आप व्हाट्सएप कीजिए, जो भी अपनी प्रॉब्लम है हम उसको रिजॉल्व करने की जल्द से जल्द कोशिश करेंगे। ओके, चलिए सो ऑलराइट गाइज, यहाँ पर इस लेक्चर को ख़त्म करेंगे। I hope आप लोगों को मज़ा आया होगा और कुछ नई चीज़ें सीखने को मिली होंगी। बाकी की प्लेलिस्ट्स भी आपकी स्क्रीन के ऊपर हैं, वो आप देख सकते हैं। एंड प्लीज़ चैनल को शेयर ज़रूर कीजिएगा, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बहुत सारा कंटेंट अभी और आना बाकी है। मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए all the best, take care and bye bye.